दोस्तों, सरसों की बुआई शुरू हो गई है और ये पूरा अक्टूबर हम सरसों की बुआई कर सकते हैं। ये बहुत अच्छा समय है और यदि हम चाहें तो उसके बाद भी बुआई कर सकते हैं, यदि हमारी ज़मीन खाली नहीं होती है। तो उसके लिए हम ऐसी वैरायटी चुनें जो कम समय में आती हैं। और दोस्तों, जब हम सरसों की बुआई करते हैं तो इसमें सबसे बड़ी समस्या आती है विभिन्न प्रकार के खरपतवार। और जब खरपतवार उगाते हैं तो हमारी फसल को वो कई प्रकार से नुकसान पहुंचाते हैं। पहली बात तो जो हम पानी के द्वारा नमी देते हैं या खाद देते हैं या दवा देते हैं, उनका बहुत बड़ा हिस्सा वो चट कर जाते हैं। और यदि हम घास उगने के बाद, खरपतवार उगने के बाद हम दवाएं इस्तेमाल करते हैं तो किसी न किसी रूप में हमारी फसल झटका मानती है और उससे हमारी पैदावार कम मिल सकती है। तो दोस्तों, आज आपको बताएंगे कि इस प्रकार हम कौन सा हम खरपतवार नाशक प्रयोग करें जो हमारे सरसों के खेत में जो खरपतवार उगे ही नहीं। अर्थात जब हमारी फसल में खरपतवार उगेंगे ही नहीं तो हमें ज़्यादा बेनिफिट मिलेगा। क्योंकि दोस्तों, जब खरपतवार उगेंगे ही नहीं तो वो नहीं तो हमारी ज़मीन की नमी ले पाएंगे और ना ही हमारा खाद ले पाएंगे और हमारा जो फसल को पूरा पानी, पूरा खाद और जो भी हम टॉनिक या कोई भी दवा हम लगाएंगे तो पूरी हमारी फसल को मिलेगा और जिसका नतीजा होगा कि हमें पैदावार ज़्यादा मिलेगी। तो दोस्तों, इसी से संबंधित बात करेंगे और इसकी पूरी विधि बताएंगे, किस प्रकार लगानी है, कितनी मात्रा लेनी है और कितने दिन की फसल पर इसका प्रयोग करना है। और दोस्तों, शुरू करने से पहले आपसे अनुरोध करेंगे, यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को कर लें सब्सक्राइब और बेल आइकन के बटन को ऑल पर सेलेक्ट कर लें, क्योंकि दोस्तों इस प्रकार के और भी बहुत अच्छे अच्छे वीडियो चैनल पर आने वाले हैं। तो अब बात करते हैं कि जो हम सरसों की फसल बोते हैं तो वो कौन सी ऐसी दवा है जिसका प्रयोग करने से हमारे खेत में, सरसों के खेत में ये खरपतवार उगेंगे ही नहीं। तो दोस्तों, ये दवा होती है पेंडीमेथिलिन। ये 30% के रूप में आती है। ये ज़रूरी नहीं जो हम आपको चित्र दिखा रहे हैं इसी कंपनी की लें, आप किसी भी कंपनी की पेंडीमेथिलिन ले सकते हैं, बशर्ते वो पेंडीमेथिलिन टेक्निकल होना चाहिए, 30% होना चाहिए और अच्छी कंपनी का होना चाहिए। तो आप इसे ले सकते हैं। और इसकी आपको जो मात्रा लेनी है वो लेनी है 1 लीटर प्रति एकड़ के हिसाब से।
और जब आपकी सरसों की बुवाई हो जाए और सरसों की बुवाई करने के पश्चात आपको 24 घंटे के अंदर इसका प्रयोग करना है। और हम जब सरसों की फसल बोते हैं तो उस समय नमी होती है, नमी में ही ये बोई जाती है, पलेवा करने के बाद सरसों बोई जाती है। जब बुवाई हमारी हो जाए तो एक लीटर पेंडामेथिलिन एक एकड़ में और 200 लीटर पानी में घोलकर हमें इसका स्प्रे करना चाहिए। और इस बात का ध्यान रखें, जब हमारी फसल हम बो रहे हैं तो उसमें नमी हो, क्योंकि ये नमी में ही अच्छा काम करती है। और मात्रा एक लीटर लेनी है। और दोस्तों, अब बात करते हैं कि यदि हमारी फसल में नमी ज़्यादा हो, ज़्यादा नमी से मतलब ये है कि आज हमने सरसों की फसल बो दी, कल को बारिश हो गई, जबकि हमें स्प्रे परसों करना था, तब हम उसमें इसकी मात्रा घटा सकते हैं। अर्थात यदि हम साढ़े सात सौ एम एल प्रति एकड़ के हिसाब से हम प्रयोग करते हैं, अर्थात ज़्यादा नमी में या बरसात के बाद जो नमी ज़्यादा हो जाती है उसमें, तब भी हमारी फसल को ये पूरा काम करती है। अर्थात हमारी सरसों की फसल में, सरसों के खेत में किसी भी प्रकार के जो खरपतवार होते हैं, जो घासें होती हैं, जो बीज से जमती हैं, वो नहीं उगते हैं और इससे हमें ज़्यादा बेनिफिट मिलता है। क्योंकि दोस्तों, जब हम खरपतवार उगने के बाद कोई फसल प्रयोग करते हैं, तब हमारा जो फसल को झटका लगता है, फसल हमारी बड़ी हो गई। जब हम खरपतवार की कोई दवा लगाते हैं तो कोई ना कोई साइड इफेक्ट हमारी फसल पड़ता है और इसका जो है हम प्रयोग पहले ही कर लेते हैं तो हमें ज़्यादा फ़ायदा मिलता है और जो हमारा नुकसान होने वाला होता है वो भी बच जाता है। कुल मिलाकर हमें ज़्यादा फ़ायदा मिलता है। क्योंकि दोस्तों, जब हम सरसों की फसल बोते हैं, यदि हम उसमें खरपतवार उगाते हैं और उनको हम मैनुअली या लेबर के द्वारा अगर निकलवाते हैं तो उसमें बहुत लंबा खर्चा जाता है, जिससे हम हमारी आमदनी घट जाती है। तो आप पेंडीमेथिलिन का प्रयोग करके अपनी फसल को विभिन्न प्रकार के खरपतवारों से बचा सकते हैं, अर्थात कम लागत में ज़्यादा मुनाफा कमा सकते हैं। तो इस प्रकार आप सरसों की फसल को किसी भी प्रकार के जो जमने वाले खरपतवार होते हैं उनसे बचा सकते हैं। तो दोस्तों, आज की वीडियो बस इतना ही। अगले वीडियो में किसी टॉपिक के साथ फिर मिलेंगे। तब तक के लिए नमस्कार।